हेलो बच्चों, कैसे हो? आज मैं आपको बताऊंगा कंडीशनल फॉर्मेटिंग। आप देख सकते हो मुझे सीरियल नंबर दे रखी है, नेम ऑफ स्टूडेंट और कुछ सब्जेक्ट के मार्क्स दे रखे हैं, टोटल दे रखी है, एवरेज दे रखी है, उनका रिजल्ट दे रखा है। मैं आपको बताऊंगा कंडीशनल फॉर्मेटिंग कैसे काम करती है। अब मैंने बेसिकली इस डेटा को सिलेक्ट किया। कंडीशनल फॉर्मेटिंग क्या करती है, हमारे डेटा को हाईलाइट करती है, ठीक है। हाईलाइट कर सकती है, हम उसको डाटा बार से हाईलाइट कर सकते हैं, कलर से हाईलाइट कर सकती है। अब मैंने इस डेटा को सिलेक्ट किया, जो मेरे सब्जेक्ट्स हैं उनको सिलेक्ट कर दिया मैंने। कंडीशनल फॉर्मेटिंग में गया, अब मैं गया हाईलाइट्स में। अब मैं जैसे इसमें करता हूँ लेस देन कर देता हूँ। अब मैंने यहाँ लिखा है फॉर्मेट सेल लेस देन, मैं लगाता हूँ जो बच्चा 35 से, मतलब जिसके मार्क्स 35 से कम हो उसको हाईलाइट कर दे। आप देखो जैसे कर दिया light red fill with dark red text से कर दिया मैंने। आप जो देना चाहते हो, और भी कलर्स हैं इसमें, yellow colour, green colour, light red fill, आप देखो जो मर्जी कलर से दो। जैसे मैं ग्रीन से देता हूँ तो ग्रीन से हाईलाइट हो गया। आप अपने मनपसंद का कलर भी दे सकते हो। जैसे मैं यहाँ गया और यहाँ गया कस्टम फॉर्मेट में गया। कस्टम फॉर्मेट में जाने के बाद ये मेरा फॉर्मेट सेल खुल के आ जाएगा। यहाँ से मैं फॉन्ट का कलर, फॉन्ट कलर देना है या बॉर्डर देना है या फिल कलर देना है, जो आपको हाईलाइट, जिस तरह से आप हाईलाइट करना चाहते हो उस तरह से आप कलर दे सकते हो। फिलहाल मैं अभी फॉन्ट का कलर दे रहा हूँ। कलर पे गया और मैंने इसको रेड कलर से हाईलाइट कर दिया, टेक्स्ट कलर किया मैंने, ठीक है। और क्या कर दिया, ओके कर दिया। तो आप देख सकते हो मेरा रेड कलर से जो 35 से लेस देन है वो हाईलाइट होके आ गया। ऐसे ही इसमें कंडीशनल फॉर्मेटिंग में गया, फिर मैं हाईलाइट सेल में गया। अब मैं कर रहा हूँ ग्रेटर देन। अब ग्रेटर देन में मैं लिख देता हूँ जो 35 से ग्रेटर देन है उसको मैंने हाईलाइट कर दिया। अगेन कस्टम फॉर्मेट में गया और मैंने इसको फॉन्ट में जाके उसको ग्रीन कलर से कर देता हूँ, टेक्स्ट कलर को। तो देखो 35 से ऊपर मेरा ग्रीन कलर से हो गया और मैंने ओके कर दिया। उसके बाद मैं गया अगेन कंडीशनल फॉर्मेटिंग में गया, हाईलाइट सेल्स में गया। अब होता है बिटवीन। अब बिटवीन क्या काम करेगा, बिटवीन क्या काम करेगा, मैं देखना चाहता हूँ, मतलब इतने मार्क्स सपोज करो मैं देखना चाहता हूँ 35 से लेकर 80 मार्क्स तक जो कलर हाईलाइट करूँगा बिटवीन, मतलब जो नंबर डालूंगा उस नंबर के बीच में वो कलर को हाईलाइट कर देगा। बिटवीन का मतलब ये होता है। उसके बाद होता है अगेन कंडीशनल फॉर्मेटिंग में गया, इक्वल्स टू। अब इक्वल्स टू क्या काम करता है, आप सपोज करो देखो अभी कलर देख रहे हो, मेरे 35 से नीचे वाले रेड कलर हो गए और 35 से ऊपर वाले ग्रीन कलर के हो गए, पर 35 इसमें इंक्लूड नहीं हुआ। तो मैं क्या, मैंने क्या किया, हाईलाइट्स में गया, इक्वल्स टू और मैं यहाँ लिख दूंगा 35। तो ये भी कलर अपना जो कलर दूंगा वो कलर पे वहां से हाईलाइट हो जाएगा। I hope आपको समझ में आ रहा होगा। उसके बाद अगेन मैं गया हाईलाइट्स में, अब टेक्स्ट वाला आ गया। तो अब एक काम करते हैं, टेक्स्ट को सिलेक्ट कर सिलेक्ट कर लिया। मैंने क्या किया, मैंने टेक्स्ट को सिलेक्ट कर लिया और कंडीशनल फॉर्मेटिंग में गए, हाईलाइट्स में गए। अब मैंने कर दिया टेक्स्ट डेट कंटेन। अब मैंने यहाँ लिख दूंगा पास। अगर मैं पास लिखना चाहता हूँ, मैं पास को चाहता हूँ ग्रीन कलर का हो जाए। कस्टम फॉर्मेट में गया, ये बेसिकली टेक्स्ट पे चलता है, इसलिए मैंने इसमें टेक्स्ट सेलेक्ट किया। अब मैं चाहता हूँ फॉन्ट कलर मेरा यहाँ पे पास वाले मेरे ग्रीन कलर के आ जाए और फेल वाले मेरे, इसको मैंने ओके कर दिया। और ऐसे ही मैं कंडीशन फॉर्मेटिंग में गया, हाईलाइट्स में गया। अब मैं एक कंडीशन दे रहा हूँ जिसमें मेरे फेल वाले बच्चे रेड में आ जाए, तो मेरे को ये फेल वाले बच्चे रेड कलर में दिखा देगा। क्लिक किया और कस्टम फॉर्मेट में गया और ये फॉन्ट मैंने इसको रेड कलर कर दिया। तो आप देख सकते हो मेरे पास वाले ग्रीन में आ गए और फेल वाले रेड कलर में आ गए। मैंने फॉन्ट को हाईलाइट कर दिया। उसके बाद मैं अगेन कंडीशनल फॉर्मेटिंग में गया, ऐसे आप डुप्लीकेट। अब ये क्या होता है, डेट। अब डेट वाला क्या करता हूँ, सपोज करो मैं कोई डेट डाल देता हूँ, मैं यहाँ डाल देता हूँ, मैंने डाल दी आज की डेट डाल दी मैंने पाँच जीरो एक दो हज़ार चौबीस। ये डेट एंटर की मैंने, इसको ड्रैग कर दिया। अब मैंने इस डेट को सिलेक्ट किया, कंडीशनल फॉर्मेटिंग में गया, हाईलाइट्स में गया, डेट वाले ऑप्शन में गया। अब यहाँ भी कुछ ऑप्शन खुल जाते हैं, जैसे मुझे यस्टरडे को हाईलाइट करना है, टुडे को हाईलाइट करना है, तो टुडे हाईलाइट। जिस हिसाब से आप कलर को हाईलाइट करना चाहो उस हिसाब से कलर को हाईलाइट कर सकते हो। कस्टम फॉर्मेट भी है यहाँ पे, ठीक है। और मैं करना चाहता हूँ लास्ट वीक को, टुमारो को, जिस तरह आप हाईलाइट करना चाहते हो, नेक्स्ट वीक को, ठीक है, उस हिसाब से हाईलाइट कर सकते हो। मतलब इसमें डेट को आप हाईलाइट कर सकते हो, ठीक है। नेक्स्ट ऑप्शन है मेरे पास, देख लेते हैं अगेन ऑप्शन क्या है हमारे पास, डुप्लीकेट वैल्यूज। अब डुप्लीकेट वैल्यू में क्या होता है, मैंने इस पूरे कॉलम को, मतलब नेम ऑफ स्टूडेंट को पूरा सिलेक्ट कर लिया। उसके बाद मैं गया कंडीशनल फॉर्मेटिंग में गया और हाईलाइट्स में गया और डुप्लीकेट वैल्यूज में गया। डुप्लीकेट वैल्यू में जाने के बाद मैंने इसको हाईलाइट कर दिया, इसी रेड कलर से कर देता हूँ और मैंने ओके कर दिया। अब मैं किसी का नाम सेम डाल दूँ, जैसे मैंने सेम नेम डाल दिया, अगेन मैंने डाल दिया पिंकी, तो उसको क्या करेगा, ये पिंकी नाम को हाईलाइट कर देगा। मतलब ये आपके डेटा को, जो भी आप डुप्लीकेट डेटा को एंटर कर रहे होगे उसको ये क्या कर देगा, हाईलाइट कर देगा, जिसमें गलती के कम चांस होते हैं। आप अपने मोबाइल नंबर, अगर आप यहाँ मोबाइल नंबर एंटर कर रखा होता, अगर मैं दोबारा रिपीट मोबाइल नंबर डाल दूंगा तो उसको ये हाईलाइट कर देगा। उसके बाद ये ऑप्शन मेरे सारे लगभग हो गए हैं डुप्लीकेट वाला। अब टॉप टू बॉटम वाले पे आ गया। मैंने अपने डेटा को सिलेक्ट किया, कंडीशनल फॉर्मेटिंग में गया, अब मैंने क्या किया, टॉप एंड बॉटम को सिलेक्ट किया, टॉप टेन आइटम्स, इसको क्लिक किया। अब इसमें क्या रहा है, टेन जो मेरे जो टेन मार्क्स है, हाईएस्ट मार्क्स है, टॉप टेन मार्क्स हैं, उनको हाईलाइट कर दिया। कलर अपने हिसाब से आप चेंज कर सकते हो, वो मैंने आपको बता दिया था। अगर मैं इसमें कम कर देता हूँ तो देखो कम भी हो रहे हैं, जितने कम बढ़ा सकते हो। देखो अब मैंने कर दिया, मैंने थ्री सब्जेक्ट को हाईएस्ट जो टॉप थ्री मार्क्स को मैंने हाईलाइट कर दिया। उसके बाद इस तरह में और भी कुछ ऑप्शंस हैं इसमें, जैसे टॉप टेन परसेंटेज को करना है, बॉटम टेन आइटम्स को करना है। जैसे बॉटम पे क्लिक कर दिया, अब मैं इसमें कम कर देता हूँ। देखो ये बॉटम के जो भी हैं फोर टॉप फोर के मुझे हाईलाइट करके दिखा देगा। ठीक है, इसमें और भी ऑप्शन है। अगेन कंडीशनल फॉर्मेटिंग में गया, उसके बाद यहाँ पे आप बॉटम कर सकते हो, अब एवरेज, बिलो एवरेज, ऐसे आप एक बार ट्राई करके देखना, ये सारे ऑप्शन आपसे चल जाएंगे, कोई मुश्किल ऑप्शन नहीं है और ये बेसिक कंडीशनल फॉर्मेटिंग है। उसके बाद है डाटा बार्स। अब डाटा बार्स क्या होता है, देखो आपके डेटा को हाईलाइट कर देता है अलग, जो भी आपको कलर में चाहिए। देखो अपने डाटा को हाईलाइट कर दिया। अच्छा एक चीज़ नोटिस करो, जो हंड्रेड वाला है उसको बिल्कुल ये देखो हंड्रेड वाले को बिल्कुल फुल फुल दिखा रहा, हाईलाइट कर रहा है कलर के साथ, और जीरो को ये हाईलाइट नहीं कर रहा। ठीक है, ऐसे आप कोई से भी डेटा बार्स ले सकते हो अपने हिसाब से। ठीक है, उसके बाद होता है कलर। कलर स्केल क्या होता है, ये दो या दो कलर को दो कलर से हाईलाइट करता है। देखो देखो अलग अलग कलर से हाईलाइट कर रहा है। ठीक है, इसको पहले क्लियर कर देता हूँ। कंडीशनल फॉर्मेटिंग में गया और यहाँ से मैंने क्लियर रूल कर दिया और सिलेक्टेड सेलेक्ट कर दिया। देखो बिल्कुल क्लियर कर दिया। अगेन करके दिखाता हूँ आपको, कंडीशनल फॉर्मेटिंग में गया, कलर स्केल में गया, देखो ये आपको डेटा को हाईलाइट कर, कर रहा है। ये अलग आप कलर से हाईलाइट करो। आप एक चीज़ नोटिस करो, जैसे मैंने ये कर लिया, आप देखो जो हाईएस्ट मार्क्स है, जैसे हंड्रेड मार्क्स वाले को सेम कलर दे दिया, एटी सिक्स जो उसके आसपास के मार्क्स के हैं उनको सेम कलर देता है, और जो लोएस्ट मार्क्स है उसको देखो जैसे जीरो वाले को सेम कलर दे दिया, ट्वेल्व वाले को सेम कलर दे दिया, एटीन वाले को सेम कलर दे दिया। तो आप कलर स्केल के हिसाब से आप अपने डेटा को हाईलाइट कर सकते हो। उसके बाद होता है आइकन सेट, या आप अलग अलग आइकन्स भी लगा सकते हो जो आपको आइकन अच्छा लगता है। जैसे आप यहाँ देख रहे हो, यहाँ आइकन्स दे रखे हैं यहाँ पे नेटवर्क वाले। अब जैसे मैं कोई इसमें ले लेता हूँ आइकन्स, जैसे मैंने ये आइकन्स ले लिया, आप देख सकते हो हंड्रेड परसेंट वाले को पूरा नेटवर्क दिखा रहा है और जीरो वालों को नेटवर्क नहीं दिखा रहा। ऐसे आप डाटा आइकन्स भी लगा सकते हो, आइकन्स भी लगा सकते हो आप। कंडीशनल फॉर्मेटिंग में गया, ठीक है, आइकन सेट भी समझ में आ गया आपको। ये सारे ऑप्शन एक बार आप चला के देखना। अब मुझे क्लियर करना है, क्लियर कहाँ से करना है, मैंने इस डेटा को सिलेक्ट कर रखा है और क्लियर रूल्स में जाके मैंने क्लियर कर दिया, रूल्स फ्रॉम सिलेक्टेड सेल्स को कर दिया, तो मेरा ये क्लियर हो गया। ये मेरा बेसिक कंडीशन फॉर्मेटिंग था। उसके बाद मेरा एडवांस कंडीशन फॉर्मेटिंग आता है, जिसको हम फॉर्मूले के थ्रू करते हैं। नेक्स्ट वीडियो में आपको एडवांस कंडीशन फॉर्मेटिंग बताऊंगा विद फॉर्मूला।
थैंक यू, आज के लिए इतना ही।